यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग माई सेल्फ यानी कि खुद के बारे में इंग्लिश में पूछे जाने वाले कुछ महत्वपूर्ण सवालों के आंसर को जानने वाले हैं। उन महत्वपूर्ण सवालों को भी जानेंगे जो कि हमसे इंग्लिश में बार बार पूछा जाता है और उनके आंसर को भी जानेंगे कि उनका जवाब हम कैसे देंगे। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो इसमें हमारा सबसे पहला सवाल है जो कि सबसे अधिक बार और सबसे ज़्यादा बार यही पूछा जाता है कि व्हाट इज़ योर नेम, मतलब कि आपका क्या नाम है। तो इसका आंसर आप क्या देंगे, माय नेम इज़, जो भी आपका नाम होगा वहाँ पर आप अपना नाम रख देंगे। जैसे कि मेरा नाम राहुल है तो मैं यहाँ पर बोलूँगा कि my name is Rahul Kumar. उसी तरह से आपसे कोई भी यह व्यक्ति प्रश्न पूछेगा कि व्हाट इज़ योर नेम, तो वहाँ पर आपको इस तरह से बताना है कि माय नेम इज़ और उसके बाद आपका जो भी नाम है उसे बताना है, ठीक। उसके बाद दूसरा सबसे अधिक पूछे जाने वाला सवाल है कि what is your father's name, मतलब कि आपके पिताजी का क्या नाम है। तो देखिए इसके जवाब में आप क्या बताएंगे, माई फादर्स नेम इज़, उसके बाद जो भी आपके पिताजी का नाम होगा वह आप बताएंगे। तो जैसे कि मेरे पिताजी का नाम है अजीत सिंह, तो मैं यहाँ पर लिखा हूँ कि my father's name is Ajit Singh. अब इसी तरह से देखिए इसी प्रश्न में कोई व्यक्ति इस तरह से भी पूछ सकता है। यहाँ पर देखिए जैसे कि यह है ना कि what is your father's name, तो यहाँ पर फादर्स के जगह पर कोई इस तरह से भी आपसे पूछ सकता है कि what is your mother's name, what is your brother's name, what is your sister's name, इस तरह से, ठीक। तो जिसका पूछेगा उसका बता दीजिएगा। इसीलिए मैं यहाँ पर एक को लिखा हूँ और इसी एक की सहायता से इस तरह के जो भी प्रश्न रहेगा ना उसका आप आंसर सही से दे देंगे। उसके बाद देखिए तीसरा सबसे अधिक पूछे जाने वाला प्रश्न है कि वेयर डू यू लिव, कहने का मतलब कि आप कहाँ रहते हो। तो आप जहाँ पर भी रहते हैं वहाँ पर बता दीजिएगा। जैसे कि मैं बक्सर शहर में रहता हूँ तो आई लिव इन बक्सर, ठीक। और आप जहाँ पर रहते हैं वहाँ पर बता दीजिएगा। उसके बाद अगला प्रश्न है कि व्हाट डू यू डू, कहने का मतलब कि आप क्या करते हैं। तो जैसे कि देखिए कोई व्यक्ति, आप लोग तो स्टूडेंट ही हैं, पढ़ते ही हैं, तो इसका जवाब में होगा आई एम ए स्टूडेंट, कहने का मतलब कि मैं पढ़ता हूँ या मैं एक छात्र हूँ। उसके बाद अगला प्रश्न है कि what is your brother's name, तो इससे भी आप उसी तरह से बता सकते हैं जिस तरह से what is your father's name वहाँ पर था ना, तो जिस तरह से आप आंसर दिए थे ना उसी तरह से दे सकते हैं कि माई ब्रदर्स नेम इज और उसके बाद जो आपके भाई का नाम होगा वो आप बोल सकते हैं। उसके बाद अगला प्रश्न है कि हाउ ओल्ड आर यू, कहने का मतलब कि आप कितने साल के हैं। इसके जवाब में आप बोलेंगे I am. आप जितने साल के होंगे वहाँ पर आप बोलिएगा कि I am इतना ईयर ओल्ड, ठीक इस तरह से आप बोल दीजिएगा। आप जितने भी साल के होंगे वहाँ पर उस तरह से बोल दीजिएगा कि I am इतना ईयर ओल्ड। इसके बाद अगला प्रश्न है कि in which class do you read, कहने का मतलब कि आप किस क्लास में पढ़ते हैं। कोई व्यक्ति आपसे पूछ रहा है कि आप किस क्लास में पढ़ते हैं बताइए, तो आप जिस भी क्लास में पढ़ते हैं ना इस तरह से बोलिएगा आई रीड इन क्लास। उसके बाद आप जिस भी क्लास में पढ़ते हैं उस क्लास का नाम लिख दीजिएगा, ठीक। इसके बाद अगला प्रश्न है सबसे अधिक बार पूछे जाने वाला कि which is your favourite food, कहने का मतलब कि आपका कौन सा खाना फेवरेट है, यानी कि आप किस खाना को सबसे अधिक पसंद करते हैं। तो आप जिस भी खाना को सबसे अधिक पसंद करते हैं उसे आप इस तरह से लिखिएगा, जैसे कि milk is my favourite food, यानी कि मैं दूध को अधिक पसंद करता हूँ। उसके बाद अगला प्रश्न है कि व्हाट इज योर हॉबी, मतलब कि आप क्या करना सबसे अधिक पसंद करते हैं। इसका जवाब में आप बोलिएगा कि माई हॉबी इज, उसके बाद जो भी रहेगा, जैसे कि यदि आप खेलना पसंद करते हैं तो बोल दीजिएगा प्लेइंग फुटबॉल, क्रिकेट या कुछ भी बोल सकते हैं। तो मैं पढ़ना पसंद करता हूं तो मैं लिख दिया हूं कि my hobby is reading book. उसके बाद देखिए अगला और लास्ट प्रश्न है कि व्हाट इज योर गोल, मतलब कि आपका लक्ष्य क्या है, आप क्या बनना चाहते हैं। तो आप जो भी बनना चाहते हैं इस तरह से बोलिएगा या फिर लिखिएगा I want to be a, वहाँ पर जो भी बोलना होगा बोल दीजिएगा, डॉक्टर, पुलिस या फिर वकील, जो भी बनना है। जैसे कि यहाँ पर मैं लिखा हूँ टीचर, तो I want to be a teacher. तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से आपके खुद के बारे में कोई भी व्यक्ति यदि english में कोई प्रश्न पूछता है तो उसका आंसर आप दे सकते हैं।